नमस्कार, मैं हूं निवेदिता। जब बिहार के मुजफ्फरपुर में बच्चों की मौत हो रही थी तो देश के तमाम लोगों ने इसे देश की समस्या बताया। तमाम मीडिया में ये खबर छाई रही, लेकिन अब जब Kota में बच्चों की मौत हो रही है तो इस खबर को आपको शायद ही कहीं देखने को मिला होगा। राजस्थान में Kota शहर के जेके लोन अस्पताल में बच्चों की मौत का सिलसिला थम नहीं रहा है। नए साल के पहले दो दिन में यहां दो बच्चों की मौत हो गई है। इन्हें मिलाकर बच्चों की हुई मौत का कुल आंकड़ा एक सौ दो हो गया है। बच्चों के इलाज में लापरवाही के आरोपों से चर्चा में आए जेके लोन अस्पताल में पिछले साल कुल नौ सौ तिरसठ बच्चों ने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया था। बीते दिसंबर महीने में मौत का आंकड़ा अचानक बढ़ने से हड़कंप मच गया। विपक्ष ने Ashok Gehlot सरकार को इस मुद्दे पर घेरा, लेकिन जांच रिपोर्ट में इलाज में लापरवाही नहीं बल्कि ऑक्सीजन पाइपलाइन नहीं होना और ठंड को मौत की वजह बताया गया। दिसंबर महीने के आखिरी दो दिन तीस और इकतीस दिसंबर को अस्पताल में आठ बच्चों ने दम तोड़ दिया था। अकेले दिसंबर में यहां सौ बच्चों की मौत हो गई थी। साल दो हज़ार उन्नीस में कुल नौ सौ तिरसठ बच्चों की मौत के आंकड़े ने जेके लोन अस्पताल में जिम्मेदारों पर सवाल उठाए और सरकार को भी कटघरे में खड़ा किया। तेईस और चौबीस दिसंबर को अड़तालीस घंटे के भीतर अस्पताल में दस शिशुओं की मौत को लेकर काफी हंगामा हुआ था। लेकिन ये ऐसा देश है जहां आप सरकार या अधिकारियों पर सवाल उठाएंगे तो वो आपको पिछला आंकड़ा बता देंगे और मौत पर भी यही कहेंगे कि पिछले साल से इस साल कम बच्चे मरे हैं। आपको इस अस्पताल का कुछ और सत्य बताते हैं। उन्नीस में से तेरह वेंटिलेटर खराब, एक सौ ग्यारह में से इक्यासी इन्फ्यूजन पंप्स खराब, इकहत्तर में से चवालीस वार्मर खराब, अड़तीस में से बत्तीस ऑक्सीमीटर्स खराब, अट्ठाईस में से बाईस नेबुलाइजर्स खराब। अस्पताल के अधीक्षक के अनुसार अधिकतर शिशुओं की मौत मुख्यतः जन्म के समय कम वजन के कारण हुई। ऐसे में फिर सरकार पर सवाल उठता है कि जो मातृत्व योजना है उसका लाभ क्यों नहीं जरूरतमंदों तक पहुंच रहा है। खैर, अब बात सरकार की भी कर लीजिए, जिनकी जिम्मेदारी होती है उस राज्य के भविष्य को संवारना, लेकिन जो अस्पताल में ही मौत बांट रहे हैं उनका क्या। Ashok Gehlot ने ट्वीट किया है और लिखा है कि जेके लोन अस्पताल Kota में हुई बीमार शिशुओं की मृत्यु पर सरकार संवेदनशील है, इस पर राजनीति नहीं होनी चाहिए। Kota के इस अस्पताल में शिशुओं की मृत्यु दर लगातार कम हो रही है। हम आगे इसे और भी कम करने के लिए प्रयास करेंगे। मां और बच्चे स्वस्थ रहें, ये हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता है। इस ट्वीट के बाद सवाल ये भी उठता है कि आखिर कब तक सरकार इन अस्पतालों को दुरुस्त करेगी? आखिर Ashok Gehlot कब तक इस कलंक को धो पाएंगे?